अध्याय दस, THIRUKKURAL लेख। संस्कृत भाषा में रचित वेदों को जो सम्मान प्राप्त है, वही सम्मान तमिल भाषा में रचित THIRUKKURAL को भी प्राप्त है। इसके रचयिता तमिलनाडु के संत कवि तिरुवल्लुवर हैं। महान संत कवि कबीर की भांति इनके माता-पिता ने भी इन्हें जन्म देकर कहीं असहाय छोड़ दिया था और फिर एक निःसंतान दंपति ने इनका लालन पालन बड़े स्नेह और यत्न से किया था। तिरुवल्लुवर ने गृहस्थ जीवन व्यतीत करते हुए सात्विक जीवन की साधना की थी। तिरुवल्लुवर का समय कई हजार वर्ष पूर्व माना जाता है। जनमानस में अंकित छवि के अनुसार तिरुवल्लुवर के पिता का नाम भगवन और माता का नाम आदि था। भगवन जाति के ब्राह्मण थे और आदि अछूत जाति की कन्या थी। किसी कारणवश भगवन ने सदा घूमते रहने का व्रत ले लिया था। भगवन सदा अपनी पत्नी के साथ घूमते रहते थे, लेकिन वे एक दिन से अधिक कहीं टिकते नहीं थे। भगवन और आदि अपने शिशुओं को जन्म देते ही छोड़कर चल देते थे। तिरुवल्लुवर को भी उन्होंने पैदा होते ही छोड़ दिया था। यह नवजात शिशु वल्लुव जुलाहा जाति की एक दयालु स्त्री को एक पेड़ के नीचे पत्तियों पर पड़ा हुआ मिला। उस स्त्री के कोई संतान न थी। भगवान का प्रसाद समझकर वह उसे उठाकर अपने घर ले आई। पति पत्नी दोनों ने मिलकर बड़े यत्न और प्रेम से उस बालक को पाला। वल्लुव घर में लालन पालन होने के कारण उस बालक का नाम वल्लुवर पड़ा और वहीं अपने उच्च धार्मिक भावों के कारण बड़े होने पर तिरुवल्लुवर के नाम से प्रसिद्ध हुआ। तिरु तमिल भाषा में आदर सूचक शब्द है, जो हिंदी के श्री के समान है। इस प्रकार तिरुवल्लुवर का अर्थ हुआ श्री वल्लुवर। युवावस्था में तिरुवल्लुवर को अपने जीवन के बारे में पता चला तो मन उचाट गया और उन्होंने वैराग्य धारण कर लिया। धर्म पिता और धर्म माता से अनुमति लेकर वे तपस्या करने के लिए जंगल में चले गए।
वहाँ ध्यान और योग का कठिन अभ्यास किया और तंत्र मंत्र की सिद्धियाँ भी प्राप्त की। लेकिन थोड़े ही दिनों में इन सबसे भी उनका मन हट गया। तिरुवल्लुवर जंगल छोड़कर घूमते घूमते नगर के एक धनवान व्यक्ति मार्ग सहाय के घर पहुँचे। किसी कारणवश से वह व्यक्ति बड़े संकट में पड़ गया था। तिरुवल्लुवर ने उसका संकट दूर कर दिया। मार्ग सहाय को सर्वगुण संपन्न वासुकी नाम की मार्ग सहाय को सर्वगुण संपन्न वासुकी नाम की एक कन्या थी। मार्ग सहाय ने वासुकी का विवाह तिरुवल्लुवर के साथ कर दिया। विवाह के बाद तिरुवल्लुवर अपनी पत्नी के साथ अपने गाँव मथलापुर में आकर रहने लगे। यहाँ उन्होंने अपना पैतृक व्यवसाय बुनाई का काम आरंभ किया। पति पत्नी दोनों बड़े प्रेम और सुख से सादा जीवन बिताते और परोपकार के कार्य करते। एक बार एक संन्यासी उनके घर आया। उसका विश्वास था कि स्त्री के साथ रहने पर ईश्वर भक्ति नहीं हो सकती। तिरुवल्लुवर और वासुकी के सुखी गृहस्थ जीवन और उनकी ईश्वर में अनुरक्ति को देखकर उसने पूछा, आपकी दृष्टि में गृहस्थ का जीवन श्रेष्ठ है या संन्यासी का? तिरुवल्लुवर ने कोई उत्तर नहीं दिया। इतना ही कहा, आप हमारा आतिथ्य स्वीकार कर स्वयं अनुभव कर लीजिए। पति पत्नी का एक दूसरे के प्रति प्रेम, निष्ठा और सहयोग देखकर संन्यासी के मन में नारी जाति के प्रति घृणा धीरे धीरे दूर होने लगी। वह आखिरकार एक दिन बोल उठा, यदि वासुकी जैसी पत्नी हो तो गृहस्थ जीवन ही श्रेष्ठ है। इससे ईश्वर भक्ति में बाधा नहीं, बल्कि सहायता मिलेगी। इतना कहकर संन्यासी ने श्रद्धा पूर्वक तिरुवल्लुवर और वासुकी के पैर छुए और विदा ली। अपनी प्रिय पत्नी वासुकी की मृत्यु के बाद तिरुवल्लुवर संसार से विरक्त हो गए। पत्नी के वियोग से उनकी कवित्व में मार्मिकता आ गई। अपने अनुभव के आधार पर उन्होंने 1303 कुरल रचे, जो THIRUKKURAL नामक ग्रंथ में संकलित हैं। कुरल का अर्थ है छोटा। यह आकार की दृष्टि से तमिल भाषा का सबसे छोटा छंद है, जिसमें पूरा भाव समाया है।
THIRUKKURAL तीन भागों में विभाजित है, धर्म, अर्थ और काम। धर्म खंड में पहले ईश्वर वंदना, वर्षा का महत्व, संन्यासी का महत्व और धर्म की शक्ति का वर्णन है। अर्थ खंड में शासन, राजा के गुण, शक्ति और सुशासन आदि विषयों का वर्णन है। काम खंड में स्त्री पुरुष के संबंधों का वर्णन है। इन तीनों का निर्वाह करके व्यक्ति जीवन के महानतम लक्ष्य मोक्ष को प्राप्त कर सकता है। बाइबल, कुरान और गीता के बाद कुरल का सबसे अधिक भाषाओं में अनुवाद हुआ है। THIRUKKURAL को तमिल भाषा का वेद माना जाता है। इसका अनुवाद हिंदी, उर्दू, संस्कृत, तेलुगु, मलयालम, मराठी आदि भारतीय भाषाओं में और अंग्रेजी, रूसी, फ्रेंच, जर्मन, सिंहली आदि विदेशी भाषाओं में भी हुआ है। संकलन।